बिस्मिल्ला वहमान वहीम असलाम लेकूम माई यूटीव फैमिली अमीद है कि आप सब हैर हैर यह से होंगे ठीक ठाक होंगे और मैं भी ठीक हूँ आई मैं बनाने जारी हूँ चिकन के रेस्पी और साथ मैं चावल भी बनाऊंगी और स्वाइयां भी बनाऊंगी बहुत ही यूली प्राइव से ही तेस्टी और टलीशियघ है इस प है यह मैं चिकन के बनाऊंगी बनाऊंगी चले बनादें घीक और एक डेकजिम में डालके इश्चे से घर्म कर लिए है कि इसमें करोंगी और सिंट प्याज को अच्छे था गी में मिक्स करके हलका हलका ब्राउन करूंगी तीन अदद प्यास लिये थे अब प्यास को अच्छे था गी में मिक्स करके हलका ब्राउन करूंगी यह मैंने टमाटर लिये इसे ग्रेंडर में डाल लूँगी और यह मैंने लसन लिया भी ग्रेंडर में समकंड़ा भाइब ने आट है अदा ग्र Làs पानी के इसके इसका भी चैसली आड़गद करणा मैं बाइड को चिकर दिया बीट करणी घ्रैड घ्रिंड में समय पर हाफ चमच हल्दी और एक चमच नीमक यही मिसाले लिए आप इनको अच्छी तरह मिक्स करके मिसाले की इच्छी तरह के से बुनाई करूंगी ताकि मिसाला में अच्छी तरह के से बुन जाए मिसाले की इच्छी तरह के से बुनाई हो चुकि आप देख सकते हैं बिल्कुल अ बिल्कुल अच्छे से बिनाई का लोंगी चिकन की… चिकन की अच्छी तरी किसे बुनाई हो चुकि आप देख सकते हैं चिंजसा है पानी जया हो चिकने अच्छी गल जाए हमेह पर पान्ज से जाए गल जाय सुपन्जाए दैक नुखक दे देदेती हैं। जब Sut Komma The येदे कितनी अच्छे से बाली require री आ लिए पानी भी कम हो चुके अब Chung गर्ट कितने अच्छे से अच्छे से कल चुक है और पानी भी इत् भाज़े लिखक डेख बूंख सकते हैं यह जो एंड भारी लियािए राइड से भीट में नग्छेड दीफाद रिख्षा को बिखरा के तक एक जगह न पडिए रहे हैं तो है जब लिखरा के बिख्वर करें रहाई करेंगे और नो ड़ौ सूरो दन्हें लिख नेगे यह ड्यू बैए करें रिज होगए बंद में स्वेजरे को आयट पर्दृू हम ऐखह लोंग अब किया आप भी चीकन की बान के त्यार फूल बनाते हैं ये गी को गरम कर लिया बीच में तकरीब दो से तीन अधिद प्यास एड कारियों प्यास करें at medieval ब्राउन करें इतना डायbij के समुदू इंब्राउन फाद मे न्यन चजए पूरा एक पाटक एठ करें ह। चाहा बीच में और मिसाले भी एड करूंगी एक चमच ड़रा मिर्च और एक से दो चमच निम्ह », इइआच और यहूं अर इनको तक हम मिक्स का जो चॉए के अच्छ तरिकIC से बुणाकर का ऐसे द्थिके मार्ण आप देख सकते हैं इच्छ उच्छ से बना यह चुके जो ऑच्छे मिसाला बूँ चुका है हमारा अच्छे जबान की तियार है आप इसमें तक्रीब आप चेक पानी आपकारूँगी जेक्षे गलास पानी इसलिए क्योंकि मैं थीन गलास चावल लिए और चावल दुगना पानी आपको यह यह जैओ गर्मसाला पीच में आपकार वह तार देख सकते हैं इस से में डाटे कराये ऑफिछ मेरा आड़ हें मैं आप देख सकते हैं це बारे पाने ने हमाता हैं करूंगी चावल को अच्छी तरह पानी मिक्स करके अच्छी तरह इनको बाले आने दूंगी तक पानी बीच में हुश्क हो जाए यह आप देख सकते हैं चावल अच्छी तरह हुश्क हो चुक हैं पानी में और आप इसको दम पे चुड़ा देतें तकरीबं 5-10 मिंट के बहुत ही टेस्टी और डिश्यस चावल हमारे बने आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी क्वाल्टी के चावल थे टोटा चावल थे जो के 260 के ते इसलिए यह बिलकुल अच्छे से बने चावल बनके त्यार हैं आप सवहियां बनाते हैं यह मैंने गी को गरम कर लिया और यह मैं बीच में स्वहियां आड का रही हूं यह वाली तकरीबन एक पैटक स्वहियां आड करके इनको अच्छी तरीके से स्वहियां की बनाई करूंगी गी में तक अच्छी तरीके से थोड़ी सी रैड हो जाए यह आप देख सकते हैं स्वहियों की बनाई हो चुकी है बि जाद ग्लास पानी आड करना है ज्यादा पानी आड नहीं करना और यह चीनी का एक का प्रीका एड कर रही हूं और थोड़ा सा नीमा कई आड कर रही है उच्छी तह पानी की बाली आणिदूगी ताकि पानी इच्छी तहाल सुईयों में से खुश्कुच हो जये बिल्कुल के त्यार हैं चाबूल भी बन के त्यार है और यह चिकन के रस्पी भी त्यार है आप देख सकते हैं इन सब को मैंने एक डीश में लगा दिया अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर करें अगर में चैनल में नियून तर चैनल को सब्सक्राइब